कि यूट्यूब चैनल का सवगत है दिस इस तो आज हमरा टॉपिक है केमिस्ट्री पार्ट टू चैप्टर पॉलीमर पॉलीमर आर हाइ मोलीकूर मास आफ माइक्रो मॉलीकूल कंसिस्ट्रिपिटिंग इनिफ्र प्र दो क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर फॉस्ट टॉपिक है बेस्ट-on-source library, on structure, intermolecular force, mode of polymerization, biodegradation and number of minimum, first-based on source, based on structure, based on intermolecular force, based on mode of polymerization. based on biodegradation and number of monomers तो रेखते हैं based on source based on source divided into three types natural polymer synthetic polymer और semi synthetic polymer उसके बाद the based on structure based on structure में linear change polymer second brand change polymer and third cross link polymer अगर आपको इसकी definition अच्छे से चाहिए होगी तो आपको वो description में आपको मिल जाएंगी थर्ड intermolecular force intermolecular force divided into four types elastomer fibers thermoplastic polymer and fourth thermosetting polymer उसके बाद हमारा हो तीन हो गए चौता mode of polymerization तो mode of polymerization में तीन टाइप addition polymerization condensation polymerization third ring opening polymerization यह हो गया mode of polymerization third bio degradation इसमें टो टाइप bio degradation polymer and non bio degradation polymer यह भी हो गया और लास्ट है हमारा number of monomers तो number of monomers में first homopolymer second heteropolymer तो यह हमारा हो गया classification of polymer अगर आपको इसमें से किसी भी एक की definition चाहिए होंगी अच्छे से लिखके तो वो आपको description में मिल जाएंगी आप वहाँ से लिख सकते हैं तो इसके बाद का ठापिक है हमारा स्टेप involves in a free radical यह question है question आ सकता है इसमें आपको चार्स टेप लिखने मनेंगी फर्स्ट formation of free radical second initiation step third chain propagation step fourth and last chain termination step यह भी हो गया इसके बाद करते देखते हैं नाच्रल रबर नाच्रल रबर में आपको definition लिखनी होगी नाच्रल रबर की structure और properties यह भी आपको description में मिल जाएंगे उसके बाद वॉलकराइजेशन आफ रबर तो वॉलकराइजेशन आफ रबर में तो प्रोसेस ऑफ हीटिंग नैच्रल रबर वित इंक्रीजिन टेंसायल स्ट्रेंथ और तफनेस और इलास्टिसिटी कॉल एस वलकनाइजेशन और रबर इसके वलकनाइजेशन के पॉइंट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे इसके बाद देखते हम पॉलीथीन पॉलीथीन के दो टाइप है ल्डीपी एज डीपि लो डैंसिटी पॉलीथीन एंड हाई डेंसिटी पॉलीथीन इसके बाद टेफलोन टेफलोन का लॉंफो में पॉली टेटराफ्लूरो इथिलीन उसके बाद polyacrylonitrile यह इसका फॉर्मुला है अलेट इस इस दिन अपूल मेगिंग बस्केट शीट्स उसके बार का टॉपीक है हमारा पॉलियमाइट पॉलिमर इट कंटेनिंग चीओ एनेच लिंकेज पॉलियमाइट पॉलिमर डिवाइड इन्टो टू टाइप्स नाइलोन 6 और नाइलोन 6-6 तो नाइलोन 6 का स्टार्टिंग मटेरियल है एपसलॉम कैप्रोल अक्टम नाइलोन 6-6 का स्टार्टिंग मटियरियल है है एक्स एडिपिक एसीड तो यह भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगा और हमारा लास्ट जो टॉपिक है वह है सिंथेटिक रबर बुना एस और नियोप्रिंट रबर तो ऐसे हम रिविजन कर सकते हैं अच्छे से लिख के कि को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए और अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आये तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक्यू